आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello everyone, इस क्वेश्चन में पूछा है the shortest path between two points is called. Okay, अगर हमारे पास दो पॉइंट्स हैं, ले लेते हैं यहाँ पे दो पॉइंट। सपोज ये पॉइंट है ए और यहाँ पे एक पॉइंट है बी। सो इसके बीच में शॉर्टेस्ट पाथ क्या होगा? ओके, उसे हम क्या कहते हैं? फोर ऑप्शंस गिवन है, चेक कर लेते हैं। ओके, सो देखो ए से अगर हमें बी में जाना है सो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगा? देखो ऐसा तो होगा नहीं कि हम यूं जा रहे हैं घूम के, नो, ये तो गलत होगा। ओके, कोई और प्रोसेस ट्राई करते हैं। अगर हम पूरा यूं घूम के गए वो भी लंबा पड़ेगा। Okay, that distance will be more. हमें क्या करना है? शॉर्टेस्ट, मतलब सबसे कम होना चाहिए। सो सबसे कम होगा, कब कम होगा? जब हम सीधा सीधा ए से बी पे चले जाएं। ओके, सो ये शॉर्टेस्ट होगा। ओके, सो देखो ये कौन सा ऑप्शन है, चेक कर लेते हैं side by side. Line segment, yes line segment हो सकता है, this is the right answer. आगे भी चेक कर लेते हैं। एंगल, एंगल हो ही नहीं सकता क्योंकि देखो ये पॉइंट्स के बारे में बात है। सो एंगल तो कुछ अलग ही कॉन्सेप्ट होता है। एंगल क्या होता है? जब दो एजेस एक दूसरे पे इंक्लाइंड होते हैं, सो इनके बीच में इसे क्या कहते हैं हम? एंगल। सो ये तो कॉन्सेप्ट ही अलग है, यहाँ तो पॉइंट्स का कुछ है ही नहीं। ओके, अब आते हैं ऑप्शन नंबर थर्ड पे, कर्व। सो हमने डिस्कस किया था यहाँ पे कर्व से अगर जाएंगे मीन्स कर्व क्या होता है, ऐसे जाएं या फिर यूं घूम के ऐसे जाएं तो, तो लंबा पड़ जाएगा। ओके, बट हमें क्या फाइंड आउट करना है? Shortest. So this is also incorrect, curve भी इनकरेक्ट होगा। फोर्थ कॉर्ड, कॉर्ड तो सर्कल का कॉन्सेप्ट होता है, बट here हम तो पॉइंट्स के बारे में बात कर रहे हैं, so chord is also incorrect. So सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? लाइन सेगमेंट। ओके, क्योंकि ये लाइन ही तो लाइन क्या होता है? लाइन सेगमेंट जिसके दो एंड पॉइंट्स होते हैं। सो एक end point A and second end point is B. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।